नमस्कार वाईचाव, मेरा नाम है गुर्दत सर्मा, मैको ग्रोव इंड़को कंपनी से आये हैं आपके स्वयाबिन देखने के लिए, तो आपने क्या क्या डाला है इसमें, वो आप पहले तो आप अपना नाम बताईएगा, अपना गाउँ बताईए और आपका जिला बताई अपना पूरा एडरस बताईएगा, मेरा नाम संतोस धाकड है, मैं गाउँ आक्या जागिर तेसिल खादरो जिला उज्जेंज का रहने वाला हूँ, और हमने स्वयाबिन में और पास आजा, हम क्या डाला था आपने, उर्जिट डाला हमने इसमें, तो क्या भी गाम उर्ज क्या फाइदा हुआ, यह नेकुसान हुआ, दोनों चीजें बो आप बताईएगा, यह में फाइदा यह हुआ, यह फली दिखाओ, इधर फली दिखाते हैं, इधर देखो यह फली है, फली तूटके नीचे नी गिरिया, फली अच्छी आईए इसमें, यह देखो, यह फली अच्छी बनीए इसमें, फूल कैसा आया था जब उर्जित डाला था आपने, फूल थोड़े कम थे उर्जित डालने के बाद आपको फूल की मात्रा ज्यादा मिली तो आप इससे कितने खुषैं, बहुत अच्छे खुषैं इस से तो, और यह हमारे यहां पर आग्या आपको इसका रेल्ड कैसा अलगा आप अपना पूरा एड्रस और आपको अपने जो ग्रोइंड को के जो प्रोड़क्त है, वो कौन-कौन से अच्छे लगे और कौन-कौन से आप बेजते हो, वो थोड़ा बताईएगा, सबसे पहले तो ग्रोइंड को के बीज उप्चार म अच्छे तीन दिन में आपने उप्चार करवाया था तो इन दिन में स्वयवीन बाहर आ गया था, तो उसके बाद में क्या पढ़ाना मिला और उसके बाद जब पोधे की चाल सुरुवा से रहती है, इसको खाग भी ज़्यादा दे रहा है, ऐसा लगने लगा है, अच्छे अच्छी ली तो अपने प्रोडक्त से यानी सर्टिफाई है, अगर जैसे मैं कहूं के दस नम्मर या बीस नम्मर या पचास नम्मर या सो नम्मर तो कितने को से हैं, अब और उर्जित कैसा रहा आपकी नेजर में, इस प्लाट में यह थोड़ी सी इन्होंने प्रस्टर डो तो इनका दो दिन बाद इन्होंने खुद कहने लग गए कि निया, दो दिन में तो पूरी वाफस हरापन आ गया था, दो दिन में आनी हरापन हो गया था, एक जैसा प्लाट हो गया था, प्लोट दिखाओ तोड़ा कैसा है, प्लोट में दूआख हो दिन भी गपिर, नवास्कार भजिए भड़ाझ रचाह था, उलाओचाले